मानो या ना मानो, मारुति की गाड़ियाँ 10 में से 7 गाड़ियाँ आपको मारुति की तरफ से देखने के लिए मिल जाती हैं। और मारुति की तरफ से ये वाली गाड़ी आपको लगभग 40 से 45 के एवरेज आसानी से निकाल के देने वाली है। यही एक वजह है जिसकी वजह से इंडियन मार्केट में मारुति की इतनी पॉपुलर गाड़ियां हैं। उसी में से एक सबसे पॉपुलर गाड़ी है मारुति की तरफ से आने वाली स्विफ्ट। स्विफ्ट भाई वो गाड़ी है जिसको ऑल टाइम फेवरेट इस गाड़ी को रखा गया है, इसीलिए इसकी अब तक तीन जनरेशन आ चुकी है। अभी इसकी फोर्थ जनरेशन गाड़ी आने वाली है। थर्ड जनरेशन गाड़ी को भी इतना ज़्यादा पसंद किया गया था, इतनी ज़्यादा सेल्स हुई थी उस गाड़ी की, जो कि आज तक उस गाड़ी की सेल्स हैं बरकरार है। तो सबसे ज़्यादा इतनी ज़्यादा बिक्री होने के बावजूद भी कहीं ना कहीं कमी खल रही थी कि इस गाड़ी का एक फोर्थ जनरेशन या फेस लिफ्ट वर्जन इस गाड़ी का आना चाहिए। तो 2024 में इस गाड़ी का फेस लिफ्ट आने वाला है, ये कंफर्म है। गाड़ी के अंदर क्या कुछ चेंजेस आपको देखने के लिए मिलेंगे, सारा कुछ बात करने वाले इसी वीडियो के अंदर। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस गाड़ी का फ्रंट फेस ही आपको फ्रंट डिज़ाइन पूरा चेंज देखने के लिए मिलेगा पिछले जनरेशन से। अगर बात करें पिछले जनरेशन से, आपको इसका पूरा यहाँ पे बम्पर डिज़ाइन है पूरा नया आपको देखने के लिए मिलेगा। नया यहाँ पे हनीकॉम्ब डिज़ाइन टाइप का आपको ग्रिल है वो गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। नया यहाँ पे हेडलाइट का सेटअप है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ उसके अंदर आपको डी आर एल है वो देखने के लिए मिल जाएंगे, फॉग लैम्प वगैरह, नीचे स्किड प्लेट वगैरह, इस तरह का जो डिज़ाइन है, मतलब फ्रंट का डिज़ाइन काफ़ी एग्रेसिव पिछले जनरेशन के अकॉर्डिंग इसका जो नया जनरेशन का यहाँ पे फ्रंट का डिज़ाइन है काफ़ी स्पोर्टियस आपको देखने के लिए मिलेगा, काफ़ी अच्छा देखने में लगेगा आपको। साइड डिज़ाइन से वही आपको देखने के लिए मिलने वाला है, लेकिन एक जो बड़ा चेंजेस है आपको सी पिलर पे जो आपको डोर हैंडल मिलता था वो आपको नीचे की तरफ ही वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। एक एक्स्ट्रा वहाँ पे जो ग्लास है वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो साइड लुक में इतना कुछ होने वाला है और गाड़ी के अंदर नो डाउट नया अलॉय व्हील आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अगर बात करें गाड़ी के रियर डिज़ाइन की, तो रियर डिज़ाइन भी पिछले जनरेशन के अकॉर्डिंग इसका काफ़ी और एग्रेसिव और स्पोर्टियस लुक देने की यहाँ पे कोशिश करी गई है। गाड़ी नो डाउट देखने में तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगने वाली है, चाहे इसकी जीरो स्टार रेटिंग आए। अब देखते हैं भाई इस गाड़ी पे थोड़ा और वो अगर आ, काम करते हैं, अगर इसको थोड़ा सा सेफ्टी बना सके, दो तीन स्टार इस पर अगर लेके आ सकते हैं। एक स्टार तो इसका भाई लुक का आ ही जाएगा, एक दो स्टार अगर देखें इसकी बॉडी को बिल्ड क्वालिटी अच्छी हो जाए तो मज़ा ही आ जाएगा। फिर तो इसकी नो डाउट सेल्स बहुत ही ज़्यादा बढ़ने वाली है। पता नहीं क्यों मारुति वाले अपनी इतना सेफ्टी पे ध्यान नहीं दे पाते हैं। तो चलिए बात करते हैं, अगर इस गाड़ी का डिज़ाइन आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। इसकी एवरेज की मैं कह रहा था कि एवरेज इस गाड़ी का इतना ज़्यादा क्यों बढ़ने वाला है वो अभी बताऊंगा, वीडियो में एंड तक बने रहूँ और चैनल पर नहीं हो तो यार सब्सक्राइब कर दो इस बेहतरीन गाड़ी के लिए, क्योंकि एट the end यही चीज़ आती है कि गाड़ी माइलेज कितना देती है और चीज़ें भाई इसकी सारी अवेलेबल होती है, जल्दी से नहीं होती, सर्विस बहुत ज़्यादा अच्छी मिलती है मारुति की तरफ से।
अगर interior की बात करें तो पिछले जनरेशन के अकॉर्डिंग इसका जो interior है बहुत ही ज़्यादा अच्छा देखने के लिए आपको मिलने वाला है। न्यू आपको डैशबोर्ड डिज़ाइन देखने के लिए मिलने वाला है। आपको यहाँ पर टच पैनल है वो आपको ऊपर की तरफ देखने के लिए मिलेगा, जो इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम है। अब यहाँ पे जो इसका इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर है उसके अंदर भाई सेमी डिजिटल हो सकता है या फुली डिजिटल एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अब जो गाड़ी आएगी उसके अंदर आपको फुल्ली या सेमी डिजिटल जो आपको इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर है वो आपको देखने के लिए मिलने वाला है। इंफोटेनमेंट गाड़ी का इस तरह का आपको देखने के लिए मिलेगा। डुअल एयरबैग्स गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। हो सकता है भाई स्टैंडर्ड सिक्स एयरबैग्स कर दे तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। सेफ्टी रीजंस को देख के भाई तो मज़ा ही आ जाएगा। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल वगैरह इस तरह के features काफ़ी जो आपको गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे। जो बेसिक फीचर होते हैं वो आपको सारे कुछ इस गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे। वायरलेस चार्जिंग आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ये सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाएगी। एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आपको एक छोटा सनरूफ भी इस गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिल जाए तो काफ़ी सही रहेगा देखने के लिए। अगर बात करें भाई पिछले जनरेशन अगर नेक्स्ट जनरेशन, तो इस तरह की जो दोनों गाड़ियां हैं वो आपको देखने के लिए मिलने वाली हैं। तो पिछले जनरेशन में कुछ इस तरह की दिख रही थी और नए जनरेशन वाली नो डाउट काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है गाड़ी। तो हो सकता है इसकी सेल्स में और ज़्यादा इजाफा आपको देखने के लिए मिलेगा ही मिलेगा। तो इस तरह का गाड़ी का लुक एंड फील काफ़ी होने वाला है। तो अब आती है एवरेज के ऊपर बात। इस गाड़ी के अंदर यहाँ पे दो इंजन आपको देखने के लिए मिलेंगे जो इसकी एवरेज में भाई इजाफा मैं बोलने वाला हूँ, क्योंकि इसके अंदर एक हाइब्रिड इंजन आपको देखने के लिए मिलने वाला है जो कि आपकी एवरेज को और ज़्यादा बढ़ा देगा। हाइब्रिड में एक बैटरी लगी होती है जो आपकी पावर को और एक्स्ट्रा टॉर्क आपको देखने के लिए मिलता है। तो 1.4 लीटर के यहाँ इंजन के साथ वो आपको देखने के लिए मिलेगा और एक यहाँ पे आपको 1.2 लीटर का यहाँ पे पेट्रोल इंजन आपको देखने के लिए मिलने वाला है जो कि 5 स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक गियर के साथ आपको देखने के लिए मिलने वाली है। तो नो डाउट भाई गाड़ी काफ़ी अच्छी है एवरेज के मामले में, बस सेफ्टी के मामले में और हो जाए मेरे को तो नो डाउट काफ़ी अच्छा लगा इसका जो नया एग्रेसिव लुक है, इसकी वजह से इसकी नो डाउट सेल्स बहुत ही ज़्यादा होने वाली है। अगर आपको इसकी और वीडियोस चाहिए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब। बाकी मिलते हैं आपसे एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। ओके, टाटा, बाय बाय, जय हिंद।